Hi friends, this is Subhash and welcome to our YouTube channel ST Solutions. Friends, today I will tell you how to calculate quantity of cement, sand and aggregates in concrete. Friends, video शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस तरह की बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस अपने चैनल पे डालते रहते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि concrete में आप cement, sand और एग्रीगेट की क्वांटिटी कैसे निकाल सकते हो। देखिए, क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट हमें रेट एनालिसिस में होती है। जब भी हमें एस्टिमेशन करना होता है तो हमें क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट होती है। तो क्वांटिटी कैसे निकालते हैं मैं आपको इस ट्यूटोरियल में बताऊंगा। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पे 10 क्यूबिक मीटर वॉल्यूम ले लेता हूँ concrete का। ठीक है, 10 क्यूबिक मीटर मैंने वॉल्यूम ऑफ concrete ले लिया और अब मैं आपको इस वॉल्यूम में बताऊंगा कि मेरे को कितने cement और कितने sand और कितने एग्रीगेट की रिक्वायरमेंट है इस वॉल्यूम को बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि dry to wet ratio. Dry to wet ratio का मतलब होता है कि जैसे concrete तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, cement, sand और एग्रीगेट्स। जब आप उनको ड्राई mix करोगे तो उसका वॉल्यूम ज़्यादा होता है, बट आप जब उसमें पानी डालोगे तो उसका वॉल्यूम कम हो जाता है। जब वो वेट होता है, वेट से जब ड्राई में कन्वर्ट होता है तो उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है ऑब्वियसली। तो हम मानते हैं कि 52% उसमें उसके वॉल्यूम में इंक्रीमेंट हो जाता है जब आप उसको वेट से ड्राई में लेते हो। जब आप वेट से ड्राई में लेते हो तो 52% बढ़ जाता है, और जब आप ड्राई से वेट की तरफ जाते हो तो 52% वॉल्यूम कम हो जाता है। तो ये हमारा वेट वॉल्यूम है, तो इसको आप ड्राई वॉल्यूम में लेना होगा तो कैसे लेना होगा, इसमें हमें 52% का इंक्रीमेंट करना पड़ेगा, जो कि हमने यहाँ पे किया हुआ है। 10 into 1.52 is equal to 15.2 cubic metre. ठीक है, ये आ गया हमारा ड्राई वॉल्यूम। अब जो भी कैलकुलेशन करेंगे हम ड्राई वॉल्यूम के लिए करेंगे, क्योंकि अगर हम वेट वॉल्यूम के लिए कैलकुलेशन करेंगे तो जो हमने एस्टिमेट निकालेंगे वो हमारा मटेरियल कम पड़ेगा। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि वेट वॉल्यूम के केस में वेट वॉल्यूम कम होता है as compare to dry volume. तो जो भी हम क्वांटिटी निकालेंगे वो हम ड्राई वॉल्यूम के लिए निकालेंगे, ना कि वेट वॉल्यूम के लिए। अब क्या करते हैं, हम एज्यूम कर लेते हैं, जैसे कोई ग्रेड चाहिए आपको concrete का, यहाँ पे हम M20 grade ले लेते हैं और जिसकी रेशियो आपको पता है 1:2:4 होती है। ठीक है, और सम ऑफ रेशियोज हम निकाल लेते हैं 1 2 4, इनका सम कर लो, इनका सम आएगा 7। ठीक है, अब सबसे पहले हम निकालते हैं cement की क्वांटिटी कि यानी कि 15.2 क्यूबिक मीटर जो हमारा concrete है, concrete की कंस्ट्रक्शन है, इसको करने के लिए हमें कितने cement की रिक्वायरमेंट होगी, ये हम निकालते हैं। अब cement निकालने का फॉर्मूला क्या है, जो आपका वॉल्यूम है इनटू रेशियो में जो cement का प्रोपोर्शन है कितना है, 1 है, in divided by sum of ratios जो कि हमने निकाला हुआ है वो है हमारा 7। तो वॉल्यूम है 15.2 इंटू रेशियो कितना है इसका 1 इन डिवाइडेड बाय 7।
तो ये आ गया हमारा 2.171 क्यूबिक मीटर, यानी कि इतनी कंस्ट्रक्शन करने के लिए हमें इतने cement की रिक्वायरमेंट होगी। अब इस cement को मैं आपको बता देता हूँ केजी में कैसे निकालना है और केजी से आपको इसको बैग्स में कैसे निकालना है, कि यानी कि आपको इतनी कंस्ट्रक्शन करने के लिए कितने बैग्स ऑफ cement की रिक्वायरमेंट होगी। Cement in KG, cement in KG निकालने के लिए क्या करना है आपको, 15.2 जो आपकी रेशियो है into 1 into density of cement divided by 7। फिर डेंसिटी से वॉल्यूम को आपको डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देना है तो आपको वेट पता चल जाएगा। जब आप मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर आएगा 3126.85 kg। ठीक है, अब इस वेट को हम बैग्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे आपको पता है एक बैग ऑफ cement होता है 50, एक बैग जो cement का होता है वो 50 kg का होता है। तो इतना cement जो है कितने बैग्स में आएगा ये हम निकाल लेते हैं। तो इसको हम 50 से डिवाइड कर देंगे तो हमें number of bags of cement पता लग जाएगा कि इतना केजी कितने बैग्स में आएगा। तो अब cement हमने निकाल लिया और नेक्स्ट स्टेप है हमारा, हमें sand निकालना है। तो sand कैसे निकालना है, same formula, volume into ratio divided by sum of ratios. Volume 15.2 है इंटू रेशियो कितना है 2 है, divided by 7, sum of ratio 7 है, तो हमारा आ गया 4.34 क्यूबिक मीटर। ये हमारा sand का वॉल्यूम आ गया। अब एग्रीगेट्स भी ऐसे ही निकालते हैं। वो कैसे निकालते हैं, volume into proportion divided by sum of ratios, इन सबको मल्टीप्लाई करके 7 से डिवाइड कर दिया तो हमें पता लग गया कि एग्रीगेट्स की कितनी क्वांटिटी आएगी, वो आएगी 8.68 क्यूबिक मीटर। दोस्तों ये था आज का हमारा ट्यूटोरियल cement, sand और एग्रीगेट की क्वांटिटी निकालने का। I hope आपको ये समझ आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहो और हम जो भी नई वीडियोस डालते हैं आप उससे सीख सको। तो thank you very much for watching this video.